मैं अजली चौधरी आज आप लोगों से बहुत important बात discuss करने वाले हूँ जैसा कि seated का result आया है बहुत सारे लोग मेरा भी score पूछ रहते कि आपका कितना score हुआ और बहुत सारे बच्चे fail हुए जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा यूट्यूब पे ट्विटर पे हर जगे ही चीज़े है कि बहुत ही बेकार result आया है अच्छा result नहीं आ पाया है तो इसके पीछे क्या reason है और क्या दुबारा seated होगा या कब होगा और PPSC में मेरा क्या था score तो ये सारे चीज़े इस वीडियो में डिसकस करने वाले बहुत ही चोटी वीडियो होगी बस आप लोगों से कुछ डिसकस करना है first of all जो seated का result आया है उसमें 10 लाग से जादा बच्चे फेल हुए है ये बात हर कोई कह रहा है और ऐसा मतलब क्यों हुआ है तो बहुत सारे लोग reason दे रहे हैं बोल रहे है कि पहले online होता था तो उसमें setting वगरा हो जाती थी और offline में नहीं हो पाई तो ऐसा कुछ भी नहीं है मुझे लगता है जहां तक कि ऐसा कुछ भी नहीं क्योंकि पहले तो seated ऐसा ही होता तो offline ही होता था और result कुछ हट तक ठीक आता था बट इस बार result अच्छा नहीं आया तो पहरा reason जो मुझे लगता है कि जो BPSC और seated का result जो exam था वो आस पांस था तो बहुत सारे बेच्चों मुझे लगता है तो मुझे तो यही रिजन लगता है और रही बात मेरे सीट में स्कोर कार्ड या मेरा स्कोर कितना हुआ तो आपको बदाते इस बार सीट्ट का form एंपलाइन नहीं किया तो पहले भी सीटस दे चुके हैं और उसके स्कोर आप लोग के साथ इन वीडियो में शेर भी कर चुके हैं तो अब मुझे ना ही सीट्ट का एक्जाम देना है और ना ही TET नहीं का जाँ स्कोर किया था 灌ता या फिर पैसे वेस्ट होने के अलावा तो अब मुझे नाही सीटेट देना और मैं अप्लोग से बदा दिया है और बीपसी के बारे में लोग कॉमेंट करें थे कि आपका कितने स्कूर है अपनी फ़र्म अप्लाई किया था या नहीं किया था तो बैं आपको पादो फ़र्म अप्लाइ किया था बट कुछ ऐसे सिचुएशन बन गई कि मैं पेपर देने नहीं जा पाई और इस बात का मुझे बुरा भी लग रहा है कि हाँ पेपर नहीं दे पाई और मतलब सारे प्रिपेर था यह था कि हाँ पीजी का एक्जाम मुझे देना है देना है बट दो दिन का पेपर था तो अलग अलग देज में पेपर था और फिर घर में भी थोड़ी ची प्रॉब्लम थी आप अगर ग्लोगर नश्मी दी का व्लॉग देखते हैं तो आप लोग को बहुत चारे चीज़े फैप्ली का पता ही होगा तो उस टाइम पे ऐसा नहीं बन पाया कि मैं जा अंगा टफ था और सीटेट में बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनों ने बीपीएसी में एक अच्छा स्कोर किया लेकिन सीटेट उनका खराब हो गया और सीटेट में कहीं न गए एक या दो नमबर से रोगया तो उसका पूरा-पूरा सीटेट का रिजर्ट का इफेक्ट पीएसी पर भी पड़ेगा और बीएड वालों को भी जहां तक बाहर कर दियेगा तो इन सारे रीजन्स की वज़े से थोड़ा सा कट आफ कम जाएगा और अगर आपके कोई डाउट है कोई क्वेश्चन है तो कॉमें जरूर मेंचन कीजेगा मेरी वीडियो कल फिर आएगी और उसमें आप लोग की कॉमेंट्स का रिपलाई होगा तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक आप लोग अपना प्यार बनाए रखेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और कॉमेंट्सक्शन में अपनी बाते मेंचन करना मत भूलेगा मिलते हैं नेक्स वीडियो मे झाल झाल